तमिल नाडू सुनते ही आपको क्या याद आता है? उटी कोडे कैनल? या यहां के लोग? या यहां का खाना? या फिर यहां के मंधीर? मुझे तो भाई यहां के मंधीर ही याद आते हैं तमिल नाडू के विशाल और भव्वे मंदिर और बढ़े से बड़े वो पुरम शायदी भारत के दुसरे राज्य में आपको देखने मिले। तमिल नाडू अपने कल्चर और लोगों के परे, टेंपल आर्ट और टेंपल इंजिनियरिंग के लिए काफी प्रसिद्ध है। तमिल नाडू के इस आखरी एपिसोड में मैं आपको तंजाओर और कुंबको नम शहर के तीन ऐसे मंदिरों में लेकर जा रही हूँ, जो सदियों पूराना तो है, पर इन रीसेंट टाम्स में काफी पॉपिलर हो रहा है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, तमिल नाडू के आखरी एपिसोड में आप सभी का स्वागत है, एंड आज एज यूजवल देर से निकल कर हम पहले ही पेट पूजा करने आ चुके है, कुछ गर्मा गरम नाष्टे के साथ आज का दिन शुरू किया जाए। तो लास्ट एपिसोड का पहला स्वाट हम लोग आई है, गुविन्दपुरम जो आता है, कुम्ब कोनम के रीजिन में, तो गुविन्दपुरम बेसिकली, माराश्रगे पंधरपूर जो है, श्री विठल रुपमिनी मंदीर है, यहां पे उसका टाइमिंग्स और रेस्ट वॉच्मेन अंकल को आदे घंटे तक रिक्वेस्ट करते हुए देख, फाइनली एक अंकल आये, जिनोंने हमें गौश आला देखने की पर्मिशन दे दी, हाला कि मंदीर बंध हो गया है, तो हम बस भाहर से ही दर्शन लेपाएंगे गुविन्दापूरम के इस मंदीर को श्री विठल रुकमेनी समस्थान कहते हैं, 1998 में भ्रह्म श्री विठल दाश्रे कृष्ण दिक्षिदर ने अपने नाम संकीरतनम से जुटाए हुए डोनेशन्स से बांदा था, मंदीर के द्वार के दोनों साइट में आप संत तुका गुविन्दापूरम के स्टैचूज देख सकते हो, जो विठल रुकमेनी के बहुत बड़े भब्त हुआ कर दे थे, कहते हैं, मंदीर के अंदर विठल, रुकमेनी, श्री कृष्ण, संत तुकारम और कई संत की स्टोरीज भी दिवारों में लिखी है, मंदीर के इस खूब बच्चे और बड़े लोग भी वेद सिखने आते हैं, कई बुजूर्ग लोग अपनी रेटार्मेंट लाइफ जीने भी यहां गोविन्दापूरम में आके रहे भी रहे हैं, भक्तों के लिए रहने के सुविदा भी यहां आपको मिलेगी जो विल्कुल फ्री है, नीचे दिये गए इस वेबसाइट के थ्रू आप बुकिंग कर सकते हो, गोशाला के और जातेवक मैसिव कृष्णा के हातों का ये स्ट्रक्चर एंट्रेंस में ही हमें दिखता है, ये स्ट्रक्चर स्पेसिफिकली इस जगह के खूपसूरुती को दुगना बढ़ा रहा है, आगे के कई राज्यों से गाए यहां लाए गए है, जिनके सेवा यहां हर रोज होती है, इंट्रेस्टिंगली हर गौशाला में हमें वॉलेंटियस दिखे जो सेवा कर रहे थे, गौशाला के ठीक बीचों बीच भगवान विठल की वारकरियों के साथ की ये मूर्ती आपको कुछ देर इस पीस्फुल एन्वायमेंट में बैठ कर गोविंदापुरम से हम चले 40 किलोमेटर दूर वैदीश्वरन टेंपल की और वैदीश्वरन मंदीर भी 4 बज़े ही खुलता है और हम साड़े 3 बज़े ही आप औज गए है मंदीर भले 4 बज़े खुले पर मंदीर के प्रिमाइसेस में आप आकर आराम भी कर सकते हैं वैदीश्वरन मंदीर में महादेव को वैद्यनाधर यानि God of Healing के नाम से पूझा जाता है इस मंदीर से काफी हिस्ट्री जुड़ी है कहते हैं वैदीश्वरन मंदीर को किसने बांदा था कैसे बांदा और कब बांदा इसका कोई ठोस सबोत नहीं है मंदीर के अंदर 12 सेंचोरी के विक्रम चोला, 16 सेंचोरी के नायक्स, 18 सेंचोरी के मराधास की हिस्ट्री इन दिवारों में लिखी है टेंपल आर्किटेक्चर और टेंपल में लिखे गए हिस्ट्री से सिर्फ यही साबित होता है कि मंदिर 12th सेंचुरी से भी जादा पुराना है मंदिर के अंदर सिद्ध मिर्तम कुंड है जहां पहले भक नहाया करते थे पर अभी यहां पर आप सिर्फ पहरी भीगा सकते हो वैदिश्वरन मंदिर नाडी जोदिडम यानि पाम लीफ मैनस्क्रिप्ट उस पे लिखी गई आपके लाइफ के बारे में हर एक चीज आप यहां पर जान सकते हो टेंबल प्रिमाई से इसमें आपको सेकड़ दुकान दिखेंगे जो पाम लीफ मैनस्क्रिप्ट पे आपके लाइफ में प्रेजन से फ्यूचर के बारे में लिखी गई चीज़े आपको पढ़के दिखाएंगे इफ इन केस आप क्यूरियोस हो आपके फ्यूचर को लेकर तो यू कैन विजिट दिस टेंपर बड़ बिग रेड फ्लैग इस पाम लीफ आस्ट्रोजी काफी गिफ्टेड और रैर है जिनने आज के दिन में बिजनस बना दिया गया है और कई स्कैमर्ज भी आपको इस फील्ड में मिलेंगे ठीक से रिसर्च करके फिर ही आप इसे आप्ट करना वैदिश्वरन मंदीर में ऐसा माना जाता है कि शिव जी के इस वैदिश्वरन रोप के प्रार्थना से बिमारिया ठीक हो सकती है काफी लोग यहां मनत के दिये भी जलाते हैं यह नव ग्रह मंदीरों में से एक है जो मंगल ग्रह से जुड़ा है रामायन के कत्वानोसर इस जगर भगवान राम और लक्षमन ने जटाय उपक्षे का अंतिम अधिकार किया था वैदिश्वरन मंदीर के पॉजिटिविटी को समेट कर हम निकले हमारी आखरे स्पॉट पे ताट इस गंगाई कोंडा चोलापुरम आज पूरे दिन भर में धूप ने हमें काफी परेशान कर दिया था पर गंगाई कोंडा चोलापुरम में एंटर करते ही बिल्कुल अलग क्लाइमेट हमें मिला गाउं के छोटे रस्तों से क्लाओड बर्स्त के मजे उठाते हुए हम गंगाई कोंडा चोलापुरम पहुंज और अगर आपके पास गाड़ी रहेगा तो बहुत ज्यादा फीज और उसी के इसाब से मुझे जो पॉइंट्स कवर करना था और आप लोगों को दिखाना था वही पॉइंट्स मैंने कवर करने की कोशिश की है यह वीडियो में तो अगर वीडियो निकाल सकते हैं तो मैं निकाल के आपको जरूर मैं शैर करती हूं तंजाओर के ब्रिहदीश्वरर मंदीर का एक अलग एपिसोड मैंने कुछ दिनों पहले अपने चैनल पर अपलोड किया था जिसे चोला राज्य के राजा राज चोलन ने बांदा था उन्ही के बेटे राजेंद्र चोलन फॉस्त ने इस गंगई कोंडा चोला पुरम के ब्र की मदद जरूर लेनी पड़ेगी चोला पुरम के ब्रिहदीश्वरर मंदीर तंजाओर के ब्रिहदीश्वरर मंदीर से काफी सिमिलर भी है और काफी अलव भी युनेस्को वर्ल्ड हरिटेट साइट ने 2004 में गंगई कोंडा चोला पुरम के इस मंदीर को भी ग्रेट लिव से गंगई कोंडा चोला पुरम मंदीर का ये व्यो काफी स्पेक्टाकिलर लगता है इन दो पिलर्स को क्रॉस करते ही आप इन स्क्वेर शेब्ड रॉक्स को देख सकते हो इसे इस तरह से डिजाइन करने के पीछे का रीजन तो मुझे नहीं पता पर इस रॉक्स के कारण ब मंदीर गंगई कुंडा चोला पुरम में आप पहले कोडी मरम जो जंडे का खमबा होता है यूजिली हर मंदीर में वो देख सकते हो ठीक उसके आगे कमल के फूल के शेप का स्ट्रक्चर है जिसे बली पीडम कहते है वो देख सकते हो और फिर उसके आगे 200 मीटर की ये शाल नंदी की मूर्ती आप यहां पर देख पाओगे मंदीर के प्रवेश द्वार में दो द्वार पालुकों के स्टैचूज है जो लगबख साथ से आठ फीट उंची है मंदीर के ठीक इस पॉइंट से नंदी और इस मंदीर के तीनों फ्रेंट साइड के व्यू बेहत खोबसूरत लगता है मंदीर के अंदर फोटो एंड वीडियोग्राफिय अलाउट नहीं है इसलिए मैं बहार से ही आपके दर्शन करवा रही हूँ मंदीर के दीवारों के चारों और सरस्वती, नटराज, शिवजी जिसे लबबक पच्छास कल्चर्स आप यहां पर देख सकते हो मंदीर का ये विमानम स्ट्रक्चर 180 फीट है जिसे स्क्वार शेप के बेस में बनाया गया है तंजाउर और कुम्बकोनम के बाउंडरी में तीन बड़े शिव टेंपल्स है जिसे चोला राज़के दोरान चोला राजवांशर्जों नहीं बांदा था एक तंजाउर का ब्रिहदीश्वरर मंदीर है दूसरा गंगई कोंडा चोलापूरम का ये ब्रिहदीश्वरर मंदीर और तिसरा अईरवतीश्वर धारा सुरम टेंपल है और तीनों मंदीरों में द्रवीडियन स्टाइल ओफ आर्किटेक्चर आप कॉमनली देख पाओगे गंगई कोंडा चोलापूरम के इस मंदीर को राज़ेंद्र चोला फर्स ने तमिल वास्तु और आगम शास्त्रा के मदद से बांदा था धेर सारे मेमरीज और इस व्यू को अपने साथ लेकर मैं रिटन चली अपने घर तन जाओ वेल घर वापसी के वक्त तिरवयार बीच में लगता है तिरनल वेली में जैसे हलवा फेमस है वैसे ही तिरवयार में भी हलवा काफी फेमस है ये अंकल पिछले पचास साल से इस बिजनस पे है और सिंस दे वन कस्टमर्स को रीटेन करने का टेक्निक ये उनका दिल्सदार स्माइल है ये लिटरली ग्रीट्स एवरी कस्टमर भले छोटे हो या बड़े हो अबनका कड़ एत्तन वर्षत लारमेचिए मैं आएवरी 7-2 एवरी 7-2 एवरी 7-2 एवरी 7-2 एवरी 7-1 एवरी 9-1 एवरी तिरवयार ले उंगलोड इथि दाँ फेमस है फुल्लावे प्योर्गीलल पन्ट्रिंगा अधर नादो बादो के इस सीरीज को धेर सारा प्यार देना दोस्तों काफी महनत लगाई है मैंने मिलते हैं एक नए लोकेशन में तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेर करने मत बुलना